अस्पताल क्यों भेज दिया गया?
राजनीति हम लोग तैयार किया है कि यदि इकतीस तारीख तक किसी भी प्रकार का हम लोग को सहूलियत नहीं दिया गया, नहीं हम लोग समझे कि हॉस्पिटल का कुछ यहाँ हो रहा तो एक तारीख को हम लोग आत्मदाह करने के लिए तैयार।
नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत कुमार झा। आमतौर पर जनता अपने क्षेत्र के विकास के लिए सरकार से कुछ ना कुछ मांग करती है, कभी हॉस्पिटल तो कभी स्कूल तो कभी सड़क, तमाम चीज़ों की मांग होती रहती है। कभी आपने सुना है कि कोई क्षेत्र ऐसा हो कि जहां सरकार कुछ बनाना चाहती हो और उसका विरोध होना शुरू हो जाए? लेकिन ऐसा हुआ और ये कहीं और नहीं बल्कि मुख्यमंत्री के गृह जिला नालंदा में हुआ, जहां अस्पताल नहीं बनाने देने के लिए लोग हंगामा करने लगे, प्रदर्शन करने लगे, धरना देने लगे, सड़कें जाम कर दी, ट्रैफिक रोक दिया, क्योंकि सरकार जहां अस्पताल बनाना चाहती है वहां लोग नहीं चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि लोग अस्पताल नहीं चाहते हैं, पर सरकारी कर्मचारी, अधिकारी अपने मनमाने ढंग से, जो लोग प्रभावी लोग हैं उनके प्रभाव में आकर दूसरे जगह अस्पताल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसका विरोध स्थानीय जनता ने किया। यह घटना नालंदा के परवलपुर प्रखंड की है और वहां अस्पताल नहीं बने इसको लेकर विरोध प्रदर्शन हुआ। बाद में पता चला कि जनता चाहती है कि अस्पताल वहां बने जहां सब लोग पहुंच सके, जहां मरीज पहुंच सके, जहां आने जाने की सुविधा हो। पर सरकार ने निर्णय लिया कि सात किलोमीटर दूर यह अस्पताल बनेगा। परवलपुर प्रखंड कार्यालय में जबकि पर्याप्त भूमि मौजूद है, जगह मौजूद है, वहां अस्पताल बनाया जा सकता है, लेकिन वहां अस्पताल न बनाकर सरकार सात किलोमीटर दूर अस्पताल बनाना चाहती थी, जहां पर आने जाने की कोई सुविधा नहीं, मरीज कैसे पहुंचेंगे इसकी कोई व्यवस्था नहीं। तो लोगों ने विरोध किया। अब हालांकि अब सरकार के संज्ञान में यह बात आई है और किस स्तर से ये चीजें वहां हुई है इसकी भी जांच होनी चाहिए कि जब प्रखंड कार्यालय में जहां पर भूमि है, जमीन है, वहां बनाया जा सकता था, फिर सात किलोमीटर दूर किसके स्वार्थ के लिए वहां बनाया जा रहा था, यह सबसे बड़ा सवाल है। कुछ साल पहले आपको याद होगा कि समस्तीपुर में भी काफी हंगामा हुआ था मेडिकल कॉलेज अस्पताल की स्थापना को लेकर।
लोग मांग कर रहे थे कि समस्तीपुर शहर में ये मेडिकल कॉलेज बने, लेकिन इसे सरकार अब बना रही है वहां से बीस, बीस पच्चीस किलोमीटर दूर सरायरंजन विधानसभा क्षेत्र में। अब सरायरंजन विधानसभा क्षेत्र बिहार सरकार में शिक्षा मंत्री, वरिष्ठ मंत्री विजय कुमार चौधरी का विधानसभा क्षेत्र है। हालांकि सरकार ये कह सकती है कि वहाँ जमीन सस्ता मिला इसलिए उन्होंने बनाया, लेकिन आम लोगों को पहुंचने में, शहर के लोगों को वहां तक पहुंचने में दिक्कत होगी, ये तय है। ये अलग बात है कि मेडिकल कॉलेज अस्पताल वहां बनने से वहां वो एरिया डेवलप हो जाएगा, वहां का विकास होगा, पर जो हक होता है, जहां का हक है, जो शहर है समस्तीपुर, वहां के लोगों को के लिए तो आने जाने में मुश्किल जरूर होगी। अब समस्तीपुर जो शहर है वहां से 40 किलोमीटर दरभंगा है और 20 किलोमीटर इधर जो नया मेडिकल कॉलेज समस्तीपुर के नाम पर बन रहा है वहां भी 20 किलोमीटर के लिए जाना पड़ेगा। तो ये देखना चाहिए कि लोगों का, लोगों की सुविधा कहाँ पर है, वो चीज़ सरकार को ध्यान में रखा, रखना बेहद ज़रूरी है। बिहार में हमने देखा है कि बहुत सारी सड़कों का अलाइनमेंट इसलिए मोड़ दिया जाता है क्योंकि हमारी ज़मीन वहाँ है और सड़क हमारे बगल से जाएगी तो कुछ हमको फ़ायदा हो जाएगा। इस तरह के भी वाक़ये हुए हैं यहाँ पर, बहुत सारे चीज़ें हैं। बिहार कोई आसान जगह नहीं है, यहाँ पर सरकार के लिए काम करना भी आसान नहीं है, ये हम सब जानते हैं, लोग भी आसान नहीं हैं, पर फिर भी सरकार को इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए कि जहां जनता को ज़्यादा सुविधा मिले, जनता तो हर जगह है, लेकिन ज़्यादा जहां सुविधा मिले उसी जगह पर सरकारी व्यवस्था होनी चाहिए ताकि अधिक से अधिक लोग इसका लाभ उठा पाएं। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।